लीजिए सुनिए मुंशी प्रेमचंद के लिखे उपन्यास, प्रेमाश्रम के आठवें भाग को मेरी यानी समीर गोस्वामी की आवाज़ में। जिस भांति सूर्यास्त के पीछे एक विशेष प्रकार के जीवधारी, जो न पशु है न पक्षी, जीविका की खोज में निकल पड़ते हैं, अपनी लंबी श्रेणियों से आकाशमंडल को आच्छादित कर लेते हैं, उसी भांति कार्तिक का आरंभ होते ही एक अन्य प्रकार के जंतु देहातों में निकल पड़ते हैं और अपने खेमों तथा छोलदारियों से समस्त ग्राम मंडल को उज्ज्वल कर देते हैं। वर्षा के आदि में राजसिक कीट और पतंग का उद्भव होता है, उसके अंत में तामसिक कीट और पतंग का। उनका उत्थान होते ही देहातों में भूकंप सा आ जाता है और लोग भय से प्राण छिपाने लगते हैं। इसमें संदेह नहीं कि अधिकारियों के ये दौरे सदिच्छाओं से प्रेरित होकर होते हैं। उनका अभिप्राय है जनता की वास्तविक दशा का ज्ञान प्राप्त करना, न्याय प्रार्थी के द्वार तक पहुँचना, प्रजा के दुखों को सुनना, उनकी आवश्यकताओं को देखना, उनके कष्टों का अनुमान करना, उनके विचारों से परिचित होना। यदि ये अर्थ सिद्ध होते तो ये दौरे बसंत काल से भी अधिक प्राणपोषक होते। लोग वीणा पखावच से, ढोल मजीरे से उनका अभिवादन करते। किंतु जिस भांति प्रकाश रश्मियाँ पानी में वक्रगामी हो जाती हैं, उसी भांति सदिच्छाएँ भी बहुधा मानवीय दुर्बलताओं के संपर्क से विषम हो जाया करती हैं। सत्य और न्याय पैरों के नीचे आ जाता है, लोभ और स्वार्थ की विजय हो जाती है। अधिकारी वर्ग और उनके कर्मचारी विरहिणी की भांति इस सुख काल के दिन गिना करते हैं। शहरों में तो उनकी दाल नहीं गलती या गलती है तो बहुत कम। वहाँ प्रत्येक वस्तु के लिए उन्हें जेब में हाथ डालना पड़ता है, किंतु देहातों में जेब की जगह उनका हाथ अपने सोटे पर होता है या किसी दीन किसान की गर्दन पर। जिस घी, दूध, शाक, भाजी, मांस, मछली आदि के लिए शहर में तरसते थे, जिनका स्वप्न में भी दर्शन नहीं होता था, उन पदार्थों की यहाँ केवल जिह्वा और बाहु के बल से रेल पेल हो जाती है। जितना खा सकते हैं खाते हैं, बार बार खाते हैं, और जो नहीं खा सकते वो घर भेजते हैं। घी से भरे हुए कनस्तर, दूध से भरे हुए मटके, उपले और लकड़ी, घास और चारे से लदी हुई गाड़ियाँ शहरों में आने लगती हैं। घर वाले हर्ष से फूले नहीं समाते, अपने भाग्य को सराहते हैं, क्योंकि अब दुख के दिन गए और सुख के दिन आए। उनकी तरी वर्षा के पीछे आती है, वो खुश्की में तरी का आनंद उठाते हैं। देहात वालों के लिए वो बड़े संकट के दिन होते हैं। उनकी शामत आ जाती है, मार खाते हैं, बेगार में पकड़े जाते हैं, दासत्व के दारुण निर्दय आघातों से आत्मा का भी ह्रास हो जाता है।
अगहन का महीना था, साँझ हो गई थी। कादिर खां के द्वार पर अलाव लगी हुई थी। कई आदमी उसके इर्द गिर्द बैठे हुए बातें कर रहे थे। कादिर ने बाजार के तंबाकू की निंदा की। दुखरन भगत ने उनका अनुमोदन किया। इसके बाद डपट सिंह पत्थर और बेलन के कोल्हुओं के गुणदोष की विवेचना करने लगे। अंत में लोहे ने पत्थर पर विजय पाई। दुखरन बोले, आजकल रात को मटर में सियार और हिरन बड़ा उपद्रव मचाते हैं, जाड़े के मारे उठा नहीं जाता। कादिर, अब की ठंड बहुत पड़ेगी, दिन को पछुआ चलता है, मेरे पास तो कोई कंबल भी नहीं, वही एक दोहर लपेटे पड़ा रहता हूँ। पुआल न हो गया होता तो रात को अकड़ जाता। डपट, यहाँ किसके पास कंबल है? उसी एक पुराने धुस्से की भुगत है। लकड़ी भी इतनी नहीं मिलती कि रात भर ताप में। मनोहर, अब के बेटी के ब्याह में इमली का पेड़ कटवाया था, क्या सब जल गई? डपट, नहीं बची तो बहुत थी, पर कल डिप्टी ज्वाला सिंह के लश्कर में चली गई। खां साहब से कितना कहा कि इसे मत ले जाइए, पर उनकी बला सुनती है। चपरासियों को ढेर दिखा दिया, बात की बात में सारी लकड़ी उठ गई। मनोहर, तुमने चपरासियों से कुछ कहा नहीं? डपट, क्या कहता, दस पांच मन लकड़ी के पीछे अपनी जान सांसद में डालता, गालियां खाता, लश्कर में पकड़ जाता, मार पड़ती ऊपर से, तब तुम भी पास न फटकते। दोनों लड़के और झपट तो गर्म हो पड़े थे, लेकिन मैंने उन्हें डांट दिया। जबरदस्त का ठेंगा सिर पर। कादिर, हाकिमों का दौरा क्या है, हमारी मौत है। बकरीद में कुर्बानी के लिए जो बकरा पाल रखा था वो कल लश्कर में पकड़ा गया। रब्बी बूचड़ पांच रुपए नगद देता था, मगर मैंने न दिया था। इस वक्त सात से कम का माल न था। मनोहर, ये लोग बड़ा अंधेर मचाते हैं, आते हैं इंतजाम करने, इंसाफ करने, लेकिन हमारे गले पर छुरी चलाते हैं। इससे कहीं अच्छा तो यही था कि दौरे बंद हो जाते। यही न होता कि मुकदमे वालों को सदर जाना पड़ता। इस सांसद से तो जान बचती। कादिर, इसमें हाकिमों का कसूर नहीं, ये सब उनके लश्कर वालों की धांधली है। वही सब हाकिमों को भी बदनाम कर देते हैं। मनोहर, कैसी बातें करते हो दादा, ये सब मिली भगत है। हाकिम का इशारा न हो तो मजाल है कि कोई लश्करी पराई चीज पर हाथ डाल सके। सब कुछ हाकिमों की मर्जी से होता है और उनकी मर्जी क्यों न होगी। सेंत का माल किसको बुरा लगता है? डपट, ठीक बात है, जिसकी जितनी आमद होती है वो उतना ही और मुंह फैलाता है। दुखरन, परमात्मा ये अंधेर देखते हैं और कोई जतन नहीं करते। देखें बिसेसर शाह को अब की कितनी घटी आती है।
डपट, पर साल तो पूरे तीन सौ की चपत पड़ी थी, वही अब की भी समझो। अगर जिन्स ही तक रहे तो इतना घाटा न पड़े, मगर यहाँ तो इलायची, कत्था, सुपारी, मेवा और मिश्री सभी कुछ चाहिए और सब टके सिर। लोग खाने के इतने शौकीन बनते हैं, पर यह नहीं होता कि वे सब चीजें अपने साथ रखें। मनोहर, शहर में खरे दाम लगते हैं, यहाँ कौन जी में आया, दिया ना दिया। कादिर, कल लश्कर का एक चपरासी बिसेसर के यहाँ साबुदाना मांग रहा था। बिसेसर हाथ जोड़ता था, पैरों पड़ता था कि मेरे यहाँ नहीं है, लेकिन चपरासी एक न सुनता था। कहता था, जहां से चाहो मुझे लाकर दो। गालियां देता था, डंडा दिखाता था। बारे बलराज पहुंच गया। जब वो कड़ा पड़ा तो चपरासी मियां नरम पड़े और भुनभुनाते चले गए। दुखरन, बिसेसर की एक बार मरम्मत हो जाती तो अच्छा होता। गांव भर का गला मरोड़ता है, ये उसकी सजा है। डपट, और हम तुम किसका गला मरोड़ते हैं? मनोहर ने चिंतित भाव से कहा। बलराज अब सरकारी आदमियों के मुंह आने लगा। कितना समझा के हार गया, मानता नहीं। कादिर, ये उम्र ही ऐसी होती है। यही बातें हो रही थी कि एक बटोही आकर अलाव के पास खड़ा हो गया। उसके पीछे पीछे एक बुढ़िया लाठी टेकती हुई आई और अलाव से दूर सिर झुकाकर बैठ गई। कादिर ने पूछा, कहो भाई, कहाँ घर है? घर तो है देवरी पार। अपनी बुढ़िया माता को लिए अस्पताल जाता था, मगर वो जो सड़क के किनारे बगीचे में डिप्टी साहब का लश्कर उतरा है, वहां पहुंचा तो चपरासी ने गाड़ी रोक ली और हमारे कपड़े लत्ते फेंक फांक कर लकड़ी लादने लगे। कितनी अरज बिनती की, बुढ़िया बीमार है, भर रात का चला हूं, आज अस्पताल नहीं पहुंचा तो कल न जाने इसका क्या हाल हो। मगर कौन सुनता है। मैं रोता ही रहा, वहां गाड़ी लद गई। तब मुझसे कहने लगे, गाड़ी हाँक, क्या करूं, अब गाड़ी हाँक कर सदर जा रहा हूं, बैल और गाड़ी उनके भरोसे छोड़कर आया हूं। जब लकड़ी पहुंचा के लौटूंगा तब अस्पताल जाऊंगा। तुम लोगों से हो सके तो बुढ़िया के लिए खटिया दे दो और कहीं पड़े रहने का ठिकाना बता दो। इतना पुण्य करो, मैं बड़ी विपत्ति में हूं। दुखरन, ये बड़ा अंधेर है, ये लोग आदमी काहे के हैं, पूरे राक्षस हैं, जिन्हें दया धर्म का विचार नहीं। डपट, दिन भर के थके मांदे बैल हैं, न जाने कहाँ गाड़ी ले जानी पड़े और न जाने कब लौटोगे। तब तक बुढ़िया अकेली पड़ी रहेगी, जाने कैसी पड़े कैसी न पड़े। हम लोग कितने भी हों, हैं तो पराए ही, घर के आदमी की और बात है। मनोहर, मेरा तो ऐसा ही जी चाहता है कि इसी दम डिप्टी साहब के सामने चला जाऊं और ऐसी खरी खरी सुनाऊं कि वो भी याद करेंगे। बड़े हाकिमों की पूंछ बने हैं, इंसाफ तो क्या करेंगे, उल्टे गरीबों को पीसते हैं। खटिया की तो कोई बात नहीं और न जगह की ही कमी है, लेकिन ये अकेली रहेंगी कैसे? बटोही, कैसे बताऊं, जो भाग्य में लिखा है वही होगा। मनोहर, यहां से कोई तुम्हारी गाड़ी हाँक ले जाए तो कोई हरज है?
बटोही, ऐसा हो जाए तो क्या पूछना है कोई आदमी? मनोहर, आदमी बहुत है, कोई ना कोई चला जाएगा। कादिर, तुम्हारा हलवाहा तो खाली है, उसे भेज दो। मनोहर, हलवाही से बैल सधे न सधे, मैं ही चला जाऊँगा। कादिर, तुम्हारे ऊपर मुझे विश्वास नहीं आता, कहीं झगड़ा कर बैठो तो और बन जाए। दुखरन भगत, तुम चले जाओ तो अच्छा हो। दुखरन ने नाक से कोड़ कर कहा, मुझे तो जानते हो रात को कहीं नहीं जाता, भजन भाव की यही बेला है। कादिर, चला तो मैं जाता, लेकिन मेरा मन कहता है कि बूढ़ी को अच्छा करने का जस मुझी को मिलेगा। कौन जाने अल्लाह को यही मंजूर हो। मैं उन्हें अपने घर लिए जाता हूँ, जो कुछ बन पड़ेगा करूँगा। गाड़ी हसनू से हकवाए देता हूँ। बैलों को चारा पानी देना है, बलराज को थोड़ी देर के लिए भेज देना। कादिर के बरोठे में वृद्धा की चारपाई पड़ गई। कादिर का लड़का हसनू गाड़ी हाँकने के लिए पड़ाव की तरफ़ चला। इतने में सुक्खू चौधरी और गौस खां दो चपरासियों के साथ आते दिखाई दिए। दूसरी ओर से बलराज भी आकर खड़ा हो गया। गौस खां ने कहा, सब लोग यहाँ बैठे गलचौड़ कर रहे हो, कुछ लश्कर की भी खबर है? देखो ये चपरासी लोग दूध के लिए आए हैं, उसका बंदोबस्त करो। कादिर, कितना दूध चाहिए? एक चपरासी, कम से कम दस सेर। कादिर, दस सेर? इतना दूध तो चाहे गाँव भर में न निकले। दो ही चार आदमियों के पास तो भैंसे हैं और वो भी दुधार नहीं है। मेरे यहाँ तो दोनों जून में सेर भर से ज़्यादा नहीं होता। चपरासी, भैंसे हमारे सामने लाओ, दूध तो हमारा चपरास निकालता है, हम पत्थर से दूध निकाल ले। चोरों के पेट तक की बात निकाल लेते हैं, भैंसे तो फिर भैंसे हैं। इस चपरास में वो जादू है कि चाहे तो जंगल में मंगल कर दे। गौस खां, इतने तूल कमाल की क्या ज़रूरत है? दूध का इंतज़ाम हो जाएगा। दो सेर सुखू देने को कहते हैं, कादिर के यहाँ भी दो सेर मिल ही जाएगा। दुखरन भगत दो सेर देंगे, मनोहर डपट सिंह भी दो दो सेर दे देंगे, बस हो गया। कादिर, मैं दो सेर का बीमा नहीं लेता, ये दोनों भैंसें खड़ी हैं, जितना दूध दे दें उतना ले लिया जाए। दुखरन, मेरी तो दोनों भैंसें गाभिन हैं, बहुत देंगी तो आधा सेर, पुवाल तो खाने को पाती हैं और वो भी आधा पेट। कहीं चराई है नहीं, दूध कहाँ से हो? डपट सिंह, सुक्खू चौधरी जितना देते हैं उसका आधा मुझसे ले लीजिए, हैसियत के ही हिसाब से न लीजिएगा। गौस खां, तुम लोगों की यही निहायत बेहूदी आदत है कि हर बात में लाग डांट करने लगते हो। शराफत और नरमी से आधा भी न दोगे, लेकिन सख्ती से पूरा लिए हाजिर हो जाओगे। मैंने तुमसे दो सेर कह दिया है, इतना तुम्हें देना होगा। डपट, इस तरह आप मालिक हैं, भैंसे खोल ले जाइए, लेकिन दो सेर दूध मेरे यहाँ न होगा।
गौस खां, मनोहर, तुम्हारी भैंसें तो दुधार हैं। मनोहर ने अभी जवाब न दिया था कि बलराज बोल उठा, मेरी भैंसें बहुत दुधार हैं, मन भर दूध देती हैं, लेकिन बेगार के नाम से छटाक भर भी न देंगी। मनोहर, तू चुपचाप क्यों नहीं रहता? तुमसे कौन पूछता है? हमसे जितना हो सकेगा देंगे, तुमसे मतलब? चपरासी ने बलराज की ओर अपमानजनक क्रोध से देखकर कहा, मैं तो अभी हम लोगों के पंजे में नहीं पड़े हो। एक बार पड़ जाओगे तो आटे दाल का भाव मालूम हो जाएगा, मुँह से बात न निकलेगी। दूसरा चपरासी, मालूम होता है सिर पर गर्मी चढ़ गई है, तभी इतना ऐंठ रहा है। इसे लश्कर ले चलो तो गर्मी उतर जाए। बलराज ने मरमाहत होकर कहा, मियाँ, हमारी गर्मी पांच पांच रुपल्ली के चपरासियों के मान की नहीं है। जाओ, अपने साहब बहादुर के जूते सीधे करो, जो तुम्हारा काम है। हमारी गर्मी के फेर में न पड़ो, नहीं तो हाथ जल जाएँगे। उस जन्म के पापों का दंड भोग रहे हो, लेकिन अब भी तुम्हारी आँखें नहीं खुलती। बलराज ने ये शब्द ऐसी सगर्व गंभीरता से कहे कि दोनों चपरासी खिसिया से गए। इस घोर अपमान का प्रतिकार करना कठिन था। ये मानो बात को वाणी की परिधि से निकालकर कर्म के क्षेत्र में लाने की ललकार थी। व्यंग्याघात शाब्दिक कलह की चरम सीमा है। उसका प्रतिकार मुँह से नहीं, हाथ से होता है। लेकिन बलराज की चौड़ी छाती और पुष्ट भुजदंड देखकर चपरासियों को हाथापाई करने का साहस न हो सका। गौस खां से बोला, खां साहब, आप इस लौंडे को देखते हैं कैसा बढ़ा जाता है। इसे समझा दीजिए हमारे मुँह न लगे। ऐसा ना हो शामत आ जाए और छह महीने तक चक्की पीसनी पड़े। हम आप लोगों का मुलाहिजा करते हैं, नहीं तो इस हेकड़ी का मजा चखा देते। गौस खां, सुनते मनोहर अपने बेटे की बात? भला सोचो तो डिप्टी साहब के कानों में ये बात पड़ जाए तो तुम्हारा क्या हाल हो? कहीं एक पत्ती का साया भी न मिलेगा। मनोहर ने दीनता से खां साहब की ओर देखकर कहा, खां साहब, मैं तो इसे सब तरह से समझा बुझाकर हार गया। न जाने क्या हाल करने पर तुला हुआ है। बलराज से, अरे तू यहाँ से जाएगा कि नहीं? बलराज, क्यों जाऊँ? मुझे किसी का डर नहीं है। ये लोग डिप्टी साहब से मेरी शिकायत करने की धमकी देते हैं, मैं आप ही उनके पास जाता हूँ। इन लोगों को उन्होंने कभी ऐसा नादिरशाही हुक्म न दिया होगा कि जाकर गाँव में आग लगा दो, और मान लें कि वो ऐसा कड़ा हुक्म दे भी दें तो इन लोगों को तो सोचना चाहिए कि गरीब किसान भी हमारे भाई बंद हैं, इन्हें व्यर्थ न सताएँ। लेकिन इन लोगों को तो पैसे के लोभ और चपरास के मद ने ऐसा अंधा बना दिया है कि कुछ सूझता ही नहीं। आज उस बेचारी बुढ़िया का क्या हाल होगा, मरेगी कि जिएगी? नौकरी तो की है पांच रुपए की, काम है बस्ते ढोना, मेज साफ करना, साहब के पीछे पीछे खिदमतगारों की तरह चलना और बनते हैं रईस।
मनोहर, तू चुप होगा कि नहीं? एक चपरासी, नहीं से खूब गालियाँ दे लेने दो, जिसमें इसके दिल की हवस निकल जाए, इसका मजा कल मिलेगा। खां साहब, आपने सुना है, आपको गवाही देनी पड़ेगी। आपका इतना मुलाहिजा बहुत किया। लाइए दूध का कुछ इंतज़ाम करते हैं कि हम लोग जाएँ। गौस खां, नहीं जी दूध लो और दस सेर से सेर भर ज़्यादा। यही लोग झक मारेंगे। क्या बतावें, आज इस छोकरे की बदौलत हमको तुम लोगों के सामने शर्मिंदा होना पड़ा। इस गाँव की कुछ हवा ही बिगड़ी हुई है। मैं खूब समझता हूँ, ये लोग जो भीगी बिल्ली बने बैठे हुए हैं, इन्हीं के शय देने से लौंडे की इतनी ज़रूरत हुई है। नहीं तो इसकी मजाल थी कि यों टर रहा था। बछड़ा खूंटे के ही बल कूदता है। खैर, अगर मेरा नाम गौस खा है तो एक एक से समझूँगा। इस तिरस्कार का आशातीत प्रभाव हुआ। सब दहल उठे। ये अविनयशीलता जो पहले सबके चेहरे से झलक रही थी लुप्त हो गई। मनोहर तो ऐसा सिट पिटा गया मानो सैकड़ों जूते पड़े हों। इस खटाई ने सबके नशे उतार दिए। कादिर खां बोले, मनोहर, जाओ जितना दूध हो सब यहाँ भेज दो। गौस खां, हमको मनोहर के दूध की ज़रूरत नहीं है। बलराज, यहाँ देता ही कौन है? मनोहर खिसिया गया, उठ खड़ा हुआ और बोला, अच्छा ले अब तू ही बोल, जो तेरे जी में आए कर, मैं जाता हूँ। अपना घर द्वार संभाल, मेरा निबाह तेरे साथ ना होगा, चाहे घर को रख चाहे आग लगा दे। ये कहकर वो सशंक क्रोध से भरा हुआ वहाँ से चल दिया। बलराज भी धीरे धीरे अपने अखाड़े की ओर चला। वहाँ इस समय सन्नाटा था। मुगदर की जोड़ी रखी हुई थी। एक पत्थर की नाल ज़मीन पर पड़ी हुई थी और लेजेमाम की डाल से लटक रहा था। बलराज ने कपड़े उतारे और लंगोट कसकर अखाड़े में उतरा, लेकिन आज व्यायाम में उसका मन न लगा। चपरासियों की बात एक फोड़े की भांति उसके हृदय में टीस रही थी। यद्यपि उसने चपरासियों को निर्भय होकर उत्तर दिया था, लेकिन उसे इसमें तनिक भी संदेह न था कि गाँव के अन्य पुरुषों को, यहाँ तक कि मेरे पिता को भी मेरी बातें उद्दंड प्रतीत हुई। सबके सब सन्नाटा खींचे बैठे रहे। मालूम होता था किसी के मुँह में जीभ ही नहीं है। तभी तो ये दुर्गति हो रही है। अगर कुछ दम हो तो आज इतने पीसे कुचले क्यों जाते? और तो और दादा ने भी मुझी को डांटा। ना जाने इनके मन में इतना डर क्यों समा गया। पहले तो ये इतने कायर न थे। कदाचित अब मेरी चिंता इन्हें सताने लगी। लेकिन मुझे अवसर मिला तो स्पष्ट कह दूँगा कि तुम मेरी ओर से निश्चिंत रहो। मुझे परमात्मा ने हाथ पैर दिए हैं, मेहनत कर सकता हूँ और दो को खिलाकर खा सकता हूँ। तुम्हें अगर अपने खेत इतने प्यारे हैं कि उनके पीछे तुम अत्याचार और अपमान सहने पर तैयार हो तो शौक से सहो, लेकिन मैं ऐसे खेतों पर लात मारता हूँ। अपने पसीने की रोटी खाऊँगा और अकड़ कर चलूँगा। अगर कोई आँख दिखाएगा तो उसकी आँख निकाल लूँगा। ये बुढ़ा गौस खां कैसी लाल पीली आँख कर रहा था। मालूम होता है इनकी मृत्यु मेरे ही हाथों लिखी हुई है।
मुझ पर दो चोटें कर चुके हैं, अब देखता हूँ कौन हाथ निकालते हैं। इनका क्रोध मुझी पर उतरेगा, कोई चिंता नहीं, देखा जाएगा। दोनों चपरासी मन में फूले न समाये होंगे कि सारा गाँव कैसा रोब में आ गया, पानी भरने को तैयार है। गाँव वालों ने भी लल्लो चप्पो की होगी। कोई परवाह नहीं, चपरासी मेरा कर ही कह सकते हैं। लेकिन मुझे कल प्रातःकाल डिप्टी साहब के पास जाकर उनसे सब हाल कह देना चाहिए। विद्वान पुरुष हैं, दीनजनों पर उन्हें अवश्य दया आएगी। अगर वो गाड़ियों के पकड़ने की मनाही कर दें तो क्या पूछना, उन्हें ये अत्याचार कभी पसंद न आएगा। ये चपरासी लोग उनसे छिपाकर या जबरदस्ती करते हैं। लेकिन कहीं उन्होंने मुझे अपने इजलास में खड़े खड़े निकलवा दिया तो? बड़े आदमियों को घमंड बहुत होता है। कोई हरज नहीं, मैं सड़क पर खड़ा हो जाऊँगा और देखूँगा कि कैसे कोई मुसाफिर की गाड़ी पकड़ता है। या तो दो चार का सिर तोड़ दूँगा या आप भी वहीं मर जाऊँगा। अब बिना गरम पड़े काम नहीं चल सकता। वो दादा बुलाने आ रहे हैं। बलराज अपने बाप के पीछे पीछे घर पहुँचा। रास्ते में कोई बातचीत नहीं हुई। बिलासी बलराज को देखकर बोली, कहाँ जाकर बैठे रहे? तुम्हारे दादा कब से खोज रहे हैं? चलो रोटी तैयार है। बलराज अखाड़े की ओर चला गया था। बिलासी, तुम अखाड़े मत जाया करो। बलराज, क्यों? बिलासी, क्यों क्या? देखते नहीं हो सबकी आँखों में चुभते हो? जिन्हें तुम अपना हितू समझते हो, वो सबके सब तुम्हारी जान के घातक हैं। तुम्हें आग में ढकेल कर आप तमाशा देखेंगे। आज ही तुम्हें सरकारी आदमियों से भिड़ाकर कैसा दुबक गए। बलराज ने इस उपदेश का कुछ उत्तर न दिया। चौके पर जा बैठा। उसके एक ओर मनोहर था और दूसरी ओर जरा हटकर उसका हलवाहा रंगी चमार बैठा हुआ था। बिलासी ने जौ की मोटी मोटी रोटियाँ, बथुआ का साग और अरहर की दाल तीनों थालियों में परस दी। तब एक फूल के कटोरे में दूध लाकर बलराज के सामने रख दिया। बलराज, क्या और दूध नहीं है? बिलासी, दूध कहाँ है? बेगार में नहीं चला गया। बलराज, अच्छा ये कटोरा रंगी के सामने रख दो। बिलासी, तुम पी लो, रंगी एक दिन दूध न पिएगा तो दुबला न हो जाएगा। बलराज बेगार का हाल सुनकर क्रोध से आग हो रहा था। कटोरे को उठाकर आँगन की ओर जोर से फेंक दिया। वो तुलसी के चबूतरे से टकराकर टूट गया। बिलासी ने दौड़कर कटोरा उठा लिया और पछताते हुए बोली, तुम्हें क्या हो गया है? राम राम, ऐसा सुंदर कटोरा चूर कर दिया, कहीं सनक तो नहीं गए हो? बलराज, हाँ सनक ही गया हूँ। बिलासी, किस बात पर कटोरे को पटक दिया?
बलराज, इसीलिए कि जो हमसे अधिक काम करता है, उसे हमसे अधिक खाना चाहिए। हमने तुमसे बार बार कह दिया है कि रसोई में जो कुछ थोड़ा बहुत हो, वो सबके सामने आना चाहिए। अच्छा खाएँ तो सब खाएँ, बुरा खाएँ तो सब खाएँ। लेकिन तुम्हें न जाने क्यों ये बात भूल जाती है। अब याद रहेगी। रंगी कोई बेकार का आदमी नहीं है, घर का आदमी है। वो मुँह से चाहे ना कहे, पर मन में अवश्य कहता होगा कि छाती फाड़कर काम मैं करूँ और मूछों पर ताव देकर खाएँ ये लोग। ऐसे दूध घी खाने पर लानत है। रंगी ने कहा, भैया नित्य तो दूध खाता हूँ, एक दिन ना सही, तुम हक ना हक इतने खफा हो गए। इसके बाद तीनों आदमी चुपचाप खाने लगे। खा पीकर बलराज और रंगी ऊख की रखवाली करने मड़ैया की तरफ़ चले। वहाँ बलराज ने चरस निकाली और दोनों ने खूब दम लगाए। जब दोनों ऊख के छिलके के बिछावन पर कंबल ओढ़कर लेटे तो रंगी बोला, काहे भैया, आज तुमसे लश्कर के चपरासियों से कुछ कहा सुनी हो गई थी क्या? बलराज, हाँ, हुज्जत हो गई थी। दादा ने मने न किया होता तो दोनों को मारता। रंगी, तभी दोनों तुम्हें बुरा भला कहते चले जाते थे। मैं उधर से क्यारी में पानी खोल कर आता था, मुझे देखकर दोनों चुप हो गए। मैंने इतना सुना, अगर ये लौंडा कल सड़क पर गाड़ियाँ पकड़ने में कुछ तकरार करे तो बस चोरी का इल्ज़ाम लगाकर गिरफ़्तार कर लो। एक पचास बेंत पड़ जाए तो इसकी शेखी उतर जाए। बलराज अच्छा ये सब यहाँ तक मेरे पीछे पड़े हुए हैं। तुमने अच्छा किया कि मुझे चेता दिया। मैं कल सवेरे ही डिप्टी साहब के पास जाऊँगा। रंगी, क्या करने जाओगे भैया? सुनते हैं अच्छा आदमी नहीं है, बड़ी कड़ी सजा देता है। किसी को छोड़ना तो जानता ही नहीं। तुम्हें क्या करना है? जिसकी गाड़ियाँ पकड़ी जाएँगी वो आपने पट लेगा। बलराज, वाह, लोगों में इतना ही बूता होता तो किसी की गाड़ी पकड़ी ही क्यों जाती? सीधे का मुँह कुत्ता चाटता है, ये चपरासी भी तो आदमी ही है। रंगी तो तुम काहे को दूसरे के बीच में पड़ते हो? तुम्हारे दादा आज बहुत उदास थे और अम्मा रोती रहीं। बलराज, क्या जाने क्यों रंगी, जब से दुनिया का थोड़ा बहुत हाल जानने लगा हूँ, मुझसे अन्याय नहीं देखा जाता। जब किसी जबरे को किसी गरीब का गला दबाते देखता हूँ तो मेरे बदन में आग सी लग जाती है। यही जी चाहता है कि चाहे अपनी जान रहे या जाए, इस जबरे का सिर नीचा कर दूँ। सिर पर एक भूत सा सवार हो जाता है। जानता हूँ कि अकेला चना भाड़ नहीं फोड़ सकता, पर मन काबू से बाहर हो जाता है। इसी तरह की बातें करते दोनों सो गए। प्रातःकाल बलराज घर गया। कसरत की, दूध पिया और अपना ढीला कुर्ता पहन पगड़ी बाँध डिप्टी साहब के पड़ाव की ओर चला। मनोहर अब तक उनसे रूठे बैठे थे, अब जब्त न कर सके। पूछा, कहाँ जाते हो? बलराज, जाता हूँ डिप्टी साहब के पास।
मनोहर, क्यों सिर पर भूत सवार है? अपना काम क्यों नहीं देखते? बलराज, देखूँगा कि पढ़े लिखे लोगों का मिजाज कैसा होता है। मनोहर, धक्के खाओगे और कुछ नहीं? बलराज, धक्के तो चपरासियों के खाते हैं, इसकी क्या चिंता? कुत्ते की जात तो पहचानी जाएगी। मनोहर ने उसकी ओर निराशापूर्ण स्नेह की दृष्टि से देखा और कंधे पर कुदाल रखकर हार की ओर चल दिया। बलराज को मालूम हो गया कि अब ये मुझे छोड़ा हुआ सांड समझ रहे हैं, पर वो अपनी धुन में मस्त था। मनोहर का ये विचार कि इस समय समझाने का उतना असर न होगा जितना विरक्ति भाव का, निष्फल हो गया। वो ज्यों ही घर से बाहर निकला, बलराज ने भी लठ कंधे पर रखा और कैंप की ओर चला। किसी हाकिम के सम्मुख जाने का ये पहला ही अवसर था। मन में अनेक विचार आते थे, मालूम नहीं मिले या न मिले, कहीं मेरी बात सुनकर बिगड़ न जाए, मुझे देखते ही सामने से निकलवा न दें। चपरासियों ने मेरी शिकायत अवश्य की होगी, क्रोध में भरे बैठे होंगे। बाबू ज्ञान शंकर सिंह की दोस्ती भी तो है, उन्होंने भी हम लोगों की ओर से उनके कान खूब भरे होंगे, मेरी सूरत देखते ही जल जाएँगे। जो कुछ हो एक नया अनुभव तो हो जाएगा। यही पढ़े लिखे लोग तो हैं जो सभाओं में और लाट साहब के दरबार में हम लोगों की भलाई की रट लगाया करते हैं, हमारे नेता बनते हैं। देखूँगा ये लोग अपनी बातों के कितने धनी हैं। बलराज कैंप में पहुँचा तो देखा कि जगह जगह लकड़ी के अलाव जल रहे हैं, कहीं पानी गर्म हो रहा है, कहीं चाय बन रही है। एक ओर बूचड़ बकरे का मांस काट रहा है, दूसरी ओर बिसेसर साहब बैठे जिन्स तौल रहे हैं। चारों ओर घड़े और हाड़ियाँ टूटी पड़ी थीं। एक वृक्ष की छाह में कितने ही आदमी सिकड़े बैठे थे, जिनके मुकदमों की आज पेशी होने वाली थी। बलराज पेड़ों की आड़ में होता हुआ ज्वाला सिंह के खेमे के पास जा पहुँचा। उसे ये धड़का लगा हुआ था कि कहीं उन दोनों चपरासियों की निगाह मुझ पर न पड़ जाए। वो खड़ा सोचने लगा कि डिप्टी साहब के सामने कैसे जाऊँ। उसे इस समय एक रोप छाया हुआ था। खेमे के सामने जाते हुए पैर कांपते थे। अचानक उसे गौस खां और सुक्खू चौधरी एक पेड़ के नीचे आग तापते दिखाई पड़े। अब वो खेमे के पीछे खड़ा न रह सका। उनके सामने धक्के खाना या डांट सुनना मर जाने से भी बुरा था। वो जी कड़ा करके खेमे के सामने चला गया और ज्वाला सिंह को सलाम करके चुपचाप खड़ा हो गया। बाबू ज्वाला सिंह एक न्यायशील और दयालु मनुष्य थे, किंतु इन दो तीन महीनों के दौरे में उन्हें अनुभव हो गया था कि बिना कड़ाई के मैं सफलता के साथ अपने कर्तव्य का पालन नहीं कर सकता। सौजन्य और शालीनता निज के कामों में चाहे कितनी ही सराहनीय हो, लेकिन शासन कार्य में ये सद्गुण अवगुण बन जाते हैं। लोग उनसे अनुचित लाभ उठाने लगते हैं, उन्हें अपनी स्वार्थ सिद्धि का साधन बना लेते हैं। अतएव न्याय और शील में परस्पर विरोध हो जाता है। रसद और बेगार के विषय में भी अधीनस्थ कर्मचारियों की चापलूसियाँ उनकी न्याय नीति पर विजय पा गई थी और वो अज्ञात भाव से स्वेच्छाचारी अधिकारियों के वर्तमान सांचे में ढल गए थे। उन्हें अपने विवेक पर पहले से ही गर्व था।
अब इसने आत्मश्लाघा का रूप धारण कर लिया था। वो जो कुछ कहते या करते थे उसके विरुद्ध एक शब्द भी न सुनना चाहते थे। इससे उनकी राय पर कोई असर न पड़ता था। वो निष्प्रह मनुष्य थे और न्याय मार्ग से जौ भर भी न टलते थे। उन्हें स्वाभाविक रूप से ये विचार होता था कि किसी को मुझसे शिकायत न होनी चाहिए। अपने औचित्य पालन का विश्वास, अपनी गौरवशील प्रकृति उन्हें प्रार्थियों के प्रति अनुदार बना देती थी। बलराज को सामने देखकर बोले, कौन हो? यहाँ क्यों खड़े हो? बलराज ने झुककर सलाम किया। उसकी उद्दंडता लुप्त हो गई थी। डरता हुआ बोला, हुजूर से कुछ बोलना चाहता हूँ। ताबेदार का घर इसी लखनपुर में है। ज्वाला सिंह, क्या कहना है? बलराज, कुछ नहीं, इतना ही पूछना चाहता हूँ कि सरकार को आज कितनी गाड़ियों की ज़रूरत होगी। ज्वाला सिंह, क्या तुम गाड़ियों के चौधरी हो? बलराज, जी नहीं, चपरासी लोग सड़क पर जाकर मुसाफिरों की गाड़ियाँ रोकते हैं और उन्हें दिक करते हैं। मैं चाहता हूँ कि सरकार को जितनी गाड़ियाँ दरकार हों, उतनी आसपास के गाँव से खोज लाऊं। उनका सरकार से जो किराया मिलता हो वो दे दिया जाए तो मुसाफिरों को रोकना न पड़े। ज्वाला सिंह ने अपना सामान लादने के लिए ऊँट रख लिए थे, किंतु ये जानते थे कि माताहतों और चपरासियों को अपना असबाब लादने के लिए गाड़ियों की ज़रूरत होती है। उन्हें इसका खर्च सरकार से नहीं मिलता। अतएव वे लोग गाड़ियाँ न रोकें तो उनका काम ही न चले। वो व्यवहार चाहे प्रजा को कष्ट पहुंचाए पर क्षम्य है। उनके विचार में ये कोई ऐसी ज्यादती न थी। संभव था यही प्रस्ताव किसी सम्मानित पुरुष ने किया होता तो वो उस पर विचार करते। लेकिन एक अक्खड़ गंवार मूर्ख देहाती को उनसे ये शिकायत करने का साहस हो, वो उन्हें न्याय का पाठ पढ़ाने का दावा करे। ये उनके आत्माभिमान के लिए असह्य था। चिढ़कर बोले, जाकर सरिश्तेदार से पूछो। बलराज, हुजूर ही उन्हें बुलाकर पूछने, मुझे वो न बताएँगे। ज्वाला सिंह, मुझे इस सिरदर्द की फुर्सत नहीं है। बलराज के तेवर पर बल पड़ गए। शिक्षित समुदाय की नीतिपरायणता और सज्जनता पर उसकी जो श्रद्धा थी वो क्षण मात्र में भंग हो गई। इन सद्भावों की जगह उसे अधिकार और स्वेच्छाचार का अहंकार अकड़ता दिख पड़ा। अहंकार के सामने सिर झुकाना उसने न सीखा था। उसने निश्चय किया कि जो मनुष्य इतना अभिमानी हो और मुझे इतना नीच समझे, वो आदर के योग्य नहीं है। इनमें और गौस खां या मामूली चपरासियों में अंतर ही क्या रहा। ज्ञान और विवेक की ज्योति कहाँ गई? निशंक होकर बोला, सरकार इसे सिरदर्द समझते हैं और यहाँ हम लोगों की जान पर बनी हुई है। हुजूर यहाँ धर्म के आसन पर बैठे हैं और चपरासी लोग प्रजा को लूटते फिरते हैं। मुझे आपसे ये विनती करने का हौसला हुआ तो इसलिए कि मैं समझता था आप दीनों की रक्षा करेंगे। अब मालूम हो गया कि हम अभागों का सहायक परमात्मा के सिवा और कोई नहीं। ये कहकर बिना सलाम किए ही वहाँ से चल दिया। उसे एक नशा सा हो गया था। बातें अवज्ञापूर्ण थी, पर उनमें स्वाभिमान और सदिच्छा कूट कूट कर भरी हुई थी।
ज्वाला सिंह में अभी तक सहृदयता का संपूर्णतः पतन न हुआ था। क्रोध की जगह उनके मन में सद्भावना का विकास हुआ। अब तक इनके यहाँ स्वार्थी और खुशामदी आदमियों का ही जमघट रहता था। ऐसे एक भी स्पष्टवादी मनुष्य से उनका संपर्क न हुआ था। जिस प्रकार मीठे पदार्थ खाने से उब कर हमारा मन कड़वी वस्तुओं की ओर लपकता है, उसी भांति ज्वाला सिंह को ये कड़वी बातें प्रिय लगीं। उन्होंने उनके हृदय नेत्रों के सामने से पदाभिमान का पर्दा हटा दिया। जी में तो आया कि इसी वक्त को बुलाकर उससे खूब बातें करूँ, किंतु अपनी स्थिति का विचार करके रुक गए। वो बहुत देर तक बैठे हुए इन बातों पर विचार करते रहे। अंतिम शब्दों ने उनकी आत्मा को एक ठोंका दिया और वो जागृत हो गई। मन में अपने कर्तव्य का निश्चय कर लेने के बाद उन्होंने अहमद साहब को बुलाया। सैयद ईजाद हुसैन ने बलराज को जाते देख लिया था। कल का सारा वृत्तांत उन्हें मालूम ही था। ताड़ गए कि लौंडा डिप्टी साहब के पास फरियाद लेकर आया होगा। पहले तो शंका हुई कहीं डिप्टी साहब इसकी बातों में न आ गए हों, लेकिन जब उसकी बात से ज्ञात हुआ कि डिप्टी साहब ने उल्टे और फटकार सुनाई तो धैर्य हुआ। बलराज को डांटने लगे। वो अपने अफसरों के इशारों के गुलाम थे और उन्हीं की इच्छानुसार अपने कर्तव्य का निर्माण किया करते थे। बलराज इस समय ऐसा हताश हो रहा था कि पहले थोड़ी देर तक वो चुपचाप खड़ा ईजाद हुसैन की कठोर बातें सुनता रहा। अंत में गंभीर भाव से बोला, आप क्या चाहते हैं कि हम लोगों पर अन्याय भी हो और हम फरियाद भी न करें? ईजाद हुसैन, फरियाद का मजा तो चख लिया, अब चालान होता है तो देखें कहाँ जाते हो। सरकारी आदमियों से मजाहिम होना कोई खाला जी का घर नहीं है। डिप्टी साहब को तुम लोगों की सरकशी का रत्ती रत्ती हाल मालूम है। बाबू ज्ञान शंकर ने सारा कच्चा चिट्ठा उनसे बयान कर दिया है। वो तो मौके की तलाश में थे। आज शाम तक सारा गाँव बंधा जाता है। गौस खां को सीधा पा लिया है, इसी से शेर हो गए हो। अब सारी कसर निकली जाती है। इतने बैंत पड़ेंगे कि धज्जियाँ उड़ जाएँगी। बलराज, ऐसा कोई अंधेर है कि हाकिम लोग बेकसूर किसी को सजा दे दे? ईजाद हुसैन, हाँ हाँ ऐसा ही अंधेर है। सरकारी आदमियों को हमेशा बेगार मिली है और हमेशा मिलेगी। तुम गाड़ियाँ न दोगे तो वो क्या अपने सिर पर असबाब ला देंगे? हमें जिन जिन चीजों की जरूरत होगी तुम्ही से ली जाएँगी। हंस कर दो या रो कर दो, समझ गए? इतने में एक चपरासी ने कहा, चलिए आपको सरकार याद करते हैं। ईजाद हुसैन पान खाए हुए थे। तुरंत कुल्ली की पगड़ी बांधी और ज्वाला सिंह के सामने जाकर सलाम किया। ज्वाला सिंह ने कहा, मीर साहब, चपरासियों को ताकीद कर दीजिए कि अब से कैंप के लिए बेकार में गाड़ियाँ न पकड़ा करें। आप लोग अपना सामान मेरे ऊंटों पर रख लिया कीजिए। इससे आप लोगों को चाहे थोड़ी सी तकलीफ हो, लेकिन ये मुनासिब नहीं मालूम होता कि अपनी आसाइश के लिए दूसरों पर जब्र किया जाए। ईजाद हुसैन, हुजूर बहुत बजा फरमाते हैं। आज से गाड़ियाँ पकड़ने की सख्त मुमानियत कर दी जाएगी। बेशक ये सरासर जुल्म है। ज्वाला सिंह, चपरासियों से कह दीजिए कि मेरे इजलास के खेमे में रात को सो रहा करें। बेगार में पुआल लेने की जरूरत नहीं। गरीब किसान यही पुआल काट काट कर जानवरों को खिलाते हैं, इसलिए उन्हें इसका देना नागवार गुजरता है।
ईजाद हुसैन, हुजूर का फरमाना बजा है, हुक्काम को ऐसा ही गरीब परवर होना चाहिए। लोग जमींदारों की सख्तियों से यूँ ही परेशान रहते हैं, उस पर हुक्काम की बेगार तो और भी सितम हो जाती है। ज्वाला सिंह के हृदय में ज्ञानशंकर के ताने अभी तक खटक रहे थे। यदि थोड़े से कष्ट से उन पर छींटे उड़ाने की सामग्री हाथ आ जाए तो क्या पूछना। ज्वाला सिंह इस द्वेष के आवेग को न रोक सके। एक बार गाँव में जाकर उनकी दशा आँखों से देखने का निश्चय किया। आठ बज चुके थे, किंतु अभी तक चारों ओर कोहरा छाया हुआ था। लखनपुर के किसान आज छुट्टी सी मना रहे थे। जगह जगह अलाव के पास बैठे हुए लोग कल की घटना की आलोचना कर रहे थे। बलराज की धृष्टता पर टिप्पणियाँ हो रही थीं। इतने में ज्वाला सिंह चपरासियों और कर्मचारियों के साथ गाँव में आ पहुँचे। गौस खां और उनके दोनों चपरासी पीछे पीछे चले आते थे। उन्हें देखते ही स्त्रियाँ अपने अधमझे बर्तन छोड़ छोड़कर घरों में घुसी। बाल वृंद भी इधर उधर दुबक गए। कोई द्वार पर कूड़ा उठाने लगा, कोई रास्ते में पड़ी हुई खाट उठाने लगा। ज्वाला सिंह गाँव का भ्रमण करते हुए सुक्खू चौधरी के कोल्हाड़े में आकर खड़े हो गए। सुक्खू चारपाई लेने दौड़े। गौस खां ने एक आदमी को कुर्सी लाने के लिए चौपाल दौड़ाया। लोगों ने चारों ओर से आकर ज्वाला सिंह को घेर लिया। अमंगल के भय से सबके चेहरों पर हवाइयाँ उड़ रही थी। ज्वाला सिंह, तुम्हारी खेती इस साल कैसी है? सुक्खू चौधरी को नेतृत्व का पद प्राप्त था। ऐसे अवसरों पर वही अग्रसर हुआ करते थे। पर वो अभी तक घर में से चारपाई निकाल रहे थे जो वृहदाकार होने के कारण द्वार से निकल न सकती थी। इसलिए कादिर खां को प्रतिनिधि का आसन ग्रहण करना पड़ा। उन्होंने विनीत भाव से उत्तर दिया, हुजूर अभी तक अच्छी है, आगे अल्लाह मालिक है। ज्वाला सिंह, यहाँ मुझे आबपाशी के कुएँ बहुत कम नज़र आते हैं, क्या जमींदार की तरफ़ से इसका इंतज़ाम नहीं है? कादिर, हमारे जमींदार तो हुजूर हम लोगों की बड़ी परवस्ती करते हैं, अल्लाह उन्हें सलामत रखे। हम लोग आप ही के आलस के मारे कोई फिक्र नहीं करते। ज्वाला सिंह, मुंशी गौस खां तुम लोगों की सरकशी की बहुत शिकायत करते हैं। बाबू ज्ञानशंकर भी तुम लोगों से खुश नहीं है। ये क्या बात है? तुम लोग वक्त पर लगान नहीं देते और जब तकाजा किया जाता है तो फसाद पर आमादा हो जाते हो। तुम्हें मालूम है कि जमींदार चाहे तो तुमसे एक के दो वसूल कर सकता है। गजाधर अहीर ने दबी जबान से कहा तो कौन कहे कि छोड़ देते हैं? ज्वाला सिंह, क्या कहते हो? सामने आकर कहो। कादिर, कुछ नहीं हुजूर, यही कहता है कि हमारी मजाल है जो अपने मालिक के सामने सिर उठाएँ। हम तो उनके ताबेदार हैं, उनका दिया खाते हैं, उनकी ज़मीन में बसते हैं। भला उनसे सरकशी करके अल्लाह को क्या मुँह दिखाएँगे? रही बकाया, सो हुजूर जहाँ तक होता है, साल तमाम तक कौड़ी कौड़ी चुका देते हैं। हाँ जब कोई काबू नहीं चलता तो कभी थोड़ी बहुत बाकी रह भी जाती है। ज्वाला सिंह ने इसी प्रकार से और भी कई प्रश्न किए, किंतु उनका अभीष्ट पूरा न हो सका। किसी की जबान से गौस खां या बाबू ज्ञानशंकर के विरुद्ध एक शब्द भी न निकला। अंत में हार मानकर पड़ाव को चल दिए।
अभी आप सुन रहे थे मुंशी प्रेमचंद के लिखे उपन्यास, प्रेमाश्रम के आठवें भाग को मेरी यानी समीर गोस्वामी की आवाज़ में।